हाय दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। दोस्तों आज फिर हाजिर है एक नई क्लास के साथ और आज की क्लास हंसी आ रही है मुझे। ये मेरे छोटे छोटे बच्चे, ये मेरे छोटे छोटे भाई जो कि पेपर दिए हैं क्लास सिक्स में एडमिशन लेने के लिए नवोदय में, इनका रिजल्ट अभी तक तो आया नहीं, जिसकी जानकारी हमने आपको बहुत पहले दे दिया था। बहुत आ, कुछ और चैनल हैं जो बहुत अच्छे हैं, वो भी जानकारी बहुत ही अच्छे से आपको पहले ही दे दिए हैं कि भाई जब भी रिजल्ट आता है ना, लगभग दो महीने का टाइम लगता है और रिजल्ट जब भी आएगा वो मार्च में आएगा। अब जिस दिन से पेपर हुआ है उसके अगले ही दिन से अगले ही दिन से मैं देख रहा हूं कि यूट्यूब पे लगातार रिजल्ट आ गया, रिजल्ट आ गया, रिजल्ट आ गया। अब तो स्थिति ये हो गई है कि कई चैनल वाले लोग दूसरे चैनलों का नाम लेकर के झगड़े पर आ गए हैं ना। आपका रिजल्ट और झगड़ा कई यूट्यूब चैनल वाले आपस में कर रहे हैं। गजब, मुझे देख के मतलब बहुत हैरतगंज हो रहा है कि बताइए ये जब अपने को ही नहीं सही बता पा रहे हैं तो किसी बच्चे के बारे में क्या सही बताएंगे ना। अच्छा, कोई झूठ बोलने वाला इंसान है तो ये बताइए कि वो आपको कैसी नॉलेज देगा? झूठा ही तो देगा, और उसकी नकल करने वाले लोग को वो भी तो झूठे होंगे। भाई ये स्टेज ऐसा है जहां पे कोई झूठी जानकारी नहीं दी जाती है। अगर जानकारी है तो दीजिए, नहीं है तो बेवाहियात का बातें करके झगड़ा करने की क्या जरूरत है। हालांकि मैं अभी फिलहाल वीडियो कल नहीं डाला था और ऐसा कुछ मुझे दिखा ही नहीं कि कोई वीडियो डाले, तो रात को मैं अपने ही चैनल को देख रहा था तो उस पर कुछ क्वेश्चन किए गए थे, उन क्वेश्चनों का जवाब लेके मुझे आना था आपके पास। छोटा सा क्वेश्चन एक दो है जिसके जवाब बहुत महत्वपूर्ण है, सभी को वो जवाब चाहिए, लेकिन वो कोई जवाब नहीं मांगता और उस पर कोई नहीं लगातार बोल रहा है कि इस समय बच्चे को जरूरत क्या है। बस यूट्यूब पे आ रहे हैं, रिजल्ट आ गया, चेक करो, फला करो, ढका करो, इतने पैसे में एडमिशन होगा, ये होगा, बस सब झूठी अफवाहें। और देखिए गलती कहीं आपकी भी है, वही आप देखना भी चाहते हैं, वही आप देखना भी चाहते हैं। सही तरीके से आप नवोदय में अपने बच्चे को एंट्री दिलाना ही नहीं चाहते, गलती आपकी है। और जो दिलाना चाहते उनके परसेंटेज बहुत कम है, और इसी वजह से आपकी नीयत नहीं सही है, इसी वजह से आपका ही बच्चा सही टाइम पे नवोदय में नहीं जाता है और गलत तरीके से कई बार फॉर्म आपको भरवाने पड़ते हैं।
पहले हम अपने आप को रोके ना, हम हम अपने बच्चे को रोके ना। छह सात आठ में बच्चा चल रहा है तब हम navodaya का फॉर्म भरवा रहे हैं, या पहले तो कई बार तीन तीन चार चार बार पेपर दिलवाते थे, यहां से वहां से, उस ब्लॉक से उस ब्लॉक से ना, घुमा घुमा के। पता है इसका क्या मतलब है? अरे वो बच्चा है, ज्यादा उम्र में वहां जाएगा, जिस उम्र में उसे नाइन टेंथ में पढ़ना चाहिए वो छह सात में पढ़ेगा, तो बताइए प्रभाव पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? उसे खुद अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि जो लोग आपके रिजल्ट को लेके यूट्यूब पे लड़ रहे हैं, मैं नहीं समझता कि वो आपको कोई सही जानकारी देंगे ना। जब रोज आप फेक न्यूज फैला फैला के अपने आप को, अपने चैनल को या अपना व्यू या फिर अपने जो पैसे हैं उनको बढ़ाना चाह रहे हैं, ये सब गलत चीजें हैं। कुछ जानकारी दीजिए जो सही हो। और आप लोग से भी निवेदन है, हमारे गार्जियन महोदय जी और हमारे बच्चे, आप भी वहीं पे ठहरिए ना जहां पे आपके काम की चीजें मिलती हों, जहां पे आपको क्या जरूरी है, आपको पढ़ना जरूरी है ना यार, तो पढ़ाई की चीजें ढूंढिए ना आप। पढ़ाई की चीजें आप देखते ही नहीं। आए दिन चैनल पे आपको कोई ना कोई पढ़ने से रिलेटेड वीडियो मैं खुद डाल के देखता हूं। अभी मैं navodaya या किसी भी पेपर देने के लिए मैं आपके लेवल का ही पर्यायवाची मैं आए दिन डाल रहा हूं, उस पर कोई कमेंट नहीं, उस पर कोई व्यू नहीं है। मैं आपके लिए सवाल जवाब के क्वेश्चन जो कि बच्चों के द्वारा ही पूछे जाते हैं, वो सोचिए वो बच्चे अभी सिक्स सेवन एट के ही बच्चे वो जवाब पूछते हैं, सवाल पूछते हैं, उसमें आपका बच्चा कहाँ है महोदय? अपने बच्चे को सामने बैठाइए, बेटा इसको सॉल्व करो तो तब तो पता चलेगा आपका बच्चा फाइव में जाने के लायक है, सिक्स में एडमिशन लेने के लायक है, अगले साल उसका फॉर्म फाइव में हम डलवा पाएंगे। अगर नहीं तो बच्चे को मेहनत पहले कराइए ना। ये न्यूज बाद में देखिएगा कि गलत तरीके से एंट्री कराना है, ऐसा न्यूज आपको आए दिन मिलेगा और ऐसा होता नहीं है ना। ऐसा जो करते होंगे वो गलत है, आपको भी पता है। और गलत तरीके से जब पकड़े जाएंगे ना तो बहुत बहुत भोगना पड़ता है, ठीक है। तो सही चीज पहले आप करिए, जो आप करेंगे वैसे ही आपके बच्चे के ऊपर प्रभाव पड़ेगा। मेरा मानना यह है। आप क्या सोचते हैं अपना कमेंट करके जरूर बताइएगा, आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। अब रही बात मेरी ये वीडियो लाने का, तो मेरा मकसद ये नहीं था कि मैं किसी की झगड़े आके बताऊं, लेकिन देखा तो मुझे हंसी आने लगी। और हंसी इसलिए कि बताइए बच्चों का रिजल्ट है, सबको पता है, उसके बाद भी रोज आए दिन आकर के अगर कोई ये बताते हैं कि रिजल्ट आ गया, ऐसा पैसे में होगा, वो होगा, वो होगा। आप जानकारी दीजिए ना कौन कागजात चाहिए, आप जानकारी दीजिए ना कि अब बेटा हो जाएगा तो वहां पे जाके क्या करना है, वहां पे जाके सोना है का? अरे भैया इससे भी ज्यादा पढ़ना होगा।
इससे भी ज्यादा पढ़ना होगा, वहां पे मन नहीं लगेगा, बिना गार्जियन का रहना होगा, ये सब चीजें समझाइए ना। ये सब चीजें तो नहीं बता पाते आप लोग, वहां पे कैसे रहना होता है, क्या सुविधाएं हैं, क्या है, कैसे, इसके बारे में जानकारी दीजिए अगर आप navodaya की जानकारी अच्छा रखते हैं। चलिए, हमने क्या बता दिया था, हम बात करने वाले थे पिछले वीडियो में, मैं आपसे बात किया था, कई वीडियो में मैं लगातार आपको जानकारी आपके एग्जाम से या फिर आपके ADMISSION के दौरान कौन-कौन से कागजात चाहिए उस पे मैं जानकारी दे रहा हूं। मेरे बहुत सारे भाइयों ने प्रश्न पूछा था, बहुत सारे तो मान लीजिए चैनल पे आते ही नहीं, बहुत कम लोग देखते हैं, लेकिन ठीक है, अगर आप देख रहे हैं तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने छोटे भाई बहनों को जरूर बताइएगा कि पढ़ना जरूरी है बेटा। बार-बार वीडियो अगर देख रहे हैं तो पढ़ाई से रिलेटेड देखिए, जानकारी आपको मिल ही जाती है और एक बार जानकारी जो हो गई वो बदलती नहीं रहती है, ठीक है। तो अब क्या है कि अब आप में से ही किसी ने पूछा था कि सर हमने बताया था कि OBC का जो certificate होना चाहिए वो सेंट्रल का होना चाहिए, OBC का certificate, OBC का certificate सेंट्रल का होना चाहिए, वरना आप राज्य सरकार का बनवा के लेके जाएंगे वो मान्य नहीं करेंगे। और पूछा गया सर उस समय तो हम कोई कागज नहीं लगाए थे, उस समय कोई कागज लगाना भी विशेष नहीं था, कागज असली जरूरत पड़ेंगे ADMISSION के दौरान, और ये कागज आप बनवा लीजिए, पहले ही बनवा लेना चाहिए था आपको, अगर नहीं तो बनवा लीजिए। और OBC का certificate केंद्र का कैसे बनेगा ये खास प्रश्न पूछा गया था, तो मैं बताऊं केंद्र का बनवाने से पहले पहले राज्य का बनवाना होगा। और जो राज्य का आप OBC का certificate बनवाएंगे अपने, अ, साइबर कैफे पे जाके, जो आपके अगल बगल गांव में होंगे वहां पे जब जाके बनवाएंगे तो पहले वो राज्य का बनाएंगे और उसी राज्य के OBC की certificate के आधार पे केंद्र के लिए अप्लाई किया जाएगा। तो आप सोचिए टाइम डबल हो गया या नहीं हो गया। इसीलिए मैं कह रहा था बंधु बहुत पहले ही वीडियो डाल के कि बनवा लीजिए, टाइम लगता है, फिर बाद में क्या हो, अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत। आपके पास हथियार ही नहीं रहेगा तो लड़ाई का लड़ेंगे, तो हथियार अपने तैयार करिए और Result अब वही नहीं आएगा, ठीक भाई, Result जब आएगा तो आपको पता चल जाएगा। अगर आप सोए भी रहेंगे तो आपके यहां फोन आ जाएगा, ठीक है। navodaya वाले करेंगे, बस वो फोन नंबर ध्यान दीजिए, यह भी जानकारी की बात है कि वो मोबाइल नंबर जो उसमें आप डाले हैं उसको आप चालू करके रखिएगा ना। अगर उस पर कोई फेक फोन आता है तो पहले उससे सही से बात कर लीजिए, जानकारी ले लीजिए, तभी उसको अपनी कोई जानकारी दीजिए। ऐसे नहीं कि जही मन करते ही कि अपने जानकारी दे दी ना, पहले ओकर जानकारी ला सामने वाले का, तू के बड़ा कहवा से बोला तड़ा, ओकरे बाद अपन जानकारी, अपने बच्चे का रोल नंबर या जो भी जानकारी हो, या फिर navodaya सेंटर आपसे नजदीक है, वहां पे कोई आपका टीचर है, कोई जो भी प्यून है, कोई चपरासी, कोई बच्चा, कोई परिचय है, तो उसके माध्यम से आप पता करा सकते हैं रिजल्ट कब आएगा। ये सही नॉलेज लीजिए ना आप, आप गलत तरीके से काम खुद मत करिए और ना अपने बच्चे को सलाह दीजिए, क्योंकि बच्चा नकल करके सीखता है। माँ बाप झूठ बोलते हैं, बच्चा भी झूठ बोलने लगता है बिना कहे, उसे कहना नहीं पड़ता। तो बस आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने बच्चे को पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। अब इस चैनल पे आपको मैं बहुत जल्दी सारे क्वेश्चन जो अभी हाल में navodaya में हुए हैं, नाइन्थ के चाहे टेंथ के, वो सारे क्वेश्चन मैं लाऊंगा। दो दो चार चार छह छह क्वेश्चन करके मैं आपको बताऊंगा, और वो अपने पालने से, अपने बच्चे से, जो आपका बच्चा छोटा जो फोर्थ में है, इस बार फिफ्थ में जाएगा, 2025 के लिए navodaya का पेपर देगा, उससे लगवाइए, उससे बैठा के पूछिए कि बेटा ये तुमको समझ में आ रहा है, ये कहां तक जान रहा है, नहीं जान रहा है तो इसी चैनल पे मैं बेसिक से भी पढ़ाऊंगा। मैं पहले ही वो क्वेश्चन ला रहा हूं जिसको देख के आप और आपका बच्चा समझ जाए कि मुझे कहां तक पढ़ना है, मैं अभी कहां तक हूं। तो जब ये जानकारी आपको हो जाएगी कि मैं यहां हूं और मुझे उठ के यहां जाना है, या मैं यहां हूं यहीं जाना है, तो उसके हिसाब से वो बच्चा लगातार ज्यादा नहीं दो घंटे मेहनत करता रहेगा। और आप देखेंगे navodaya में बिना किसी सिफारिश, बिना किसी जुगाड़, बिना किसी टेक्निक के बहुत आराम से अपनी मेहनत के बल पे सिलेक्शन पाएगा। और सबका सपना होता है, सब गार्जियन चाहते हैं, लेकिन मेहनत करवाइए बच्चे से, मेहनत पे भरोसा दिलवाइए। जेकर सौरिये में ओझाई होखे लगल उ आगे का बढ़ी। अगर अब्बा से जुगाड़ खोजे लगबो लड़का का करियर नहीं खे, खत्म हो गल। जब जुगाड़ खोजले तो खत्म हो गए। तो ध्यान दीजिएगा इस बात का। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे किसी और जानकारी के साथ, और अपना प्यार इसी तरह बनाए रखिए। आज के लिए इतना ही। जय हिंद दोस्तों।